हम अक्सर सोचते हैं कि हर कहानी के सिर्फ दो ही सिरे होते हैं, अच्छाई या बुराई। लेकिन हमारी।
Ganapath का teaser आया, सबको अच्छा लग रहा है। जाहिर है Tiger Shroff के फैंस के लिए इस दिन से अच्छा भला कौन सा दिन होगा। लॉकडाउन के बाद टाइगर की ये पहली फिल्म है, लेकिन नो ऑफेंड गाइस, बिकॉज मैं आपको teaser से कुछ ऐसी बात बताने जा रही हूँ जो आपको सोचने पर मजबूर कर देगी कि सच में ये फिल्म बननी चाहिए थी। नंबर वन पॉइंट, teaser की शुरुआत में 2070 एडी लिखा आता है। अगर मैं यहाँ गलत नहीं हूं तो ऐसा ही एक teaser कल्कि 2898 एडी का भी आया था। दोनों teaser में बहुत कुछ एक जैसा है। दोनों में युद्ध चल रहा है, लोगों का मशीनीकरण हो रहा है, कोई माफी नहीं है, जिसका मतलब है इंसान में इमोशंस खत्म हो गए हैं। वहीं काले सफेद ड्रेस कोड है, दोनों में बड़े मशीनी लाल नीली बत्ती वाले दरवाजे हैं और सबसे खास बात, दोनों में Amitabh Bachchan सफेद ड्रेस में है, बस उन सफेद ड्रेस को पहनने का तरीका अलग है। तो भाई टाइगर, अ, वैसे टाइगर को भाई बोलना सही है, एनीवेज क्या फर्क पड़ता है। मुद्दे पर आते हैं। तो भाई टाइगर लाना ही था तो कुछ अलग लाते। कल्कि और Ganapath दोनों एक जैसे कॉन्सेप्ट की ही फिल्म लग रही है। वहीं दूसरी बात जो मुझे खली वो है टाइगर का फिल्म में बॉक्सर होना। ऐसा लगा कि ये एंगल जबरदस्ती घुसाया गया है। मशीनों के बीच हाथों से लड़ाई झगड़े कौन करता है? उस टाइम तक बॉक्सिंग का करियर एग्जिस्ट करेगा क्या? इंसान में इमोशंस खत्म हो जाएगा तो ये कैसे बचा रह गया भाई? वही तीसरी बात, इसमें जो कृति का लुक है जापानी गुड़िया लग रही है, देखने से लग रहा है जैसे कोई रोबोट हो। वही जो टाइगर का लुक है वो वही इंसान की तरह लग रहा है, एकदम जैसे सतयुग से एंट्री मारी हो। तो लुक्स पर काम किया जा सकता था। आई I mean mean, कृति का look was so defined, but Tiger के लुक से ज्यादा बॉडी पर काम किया गया है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं फोर्थ पॉइंट की। टाइगर को योगी या तपस्वी दिखाया गया स्टार्टिंग में। मे बी वो कहानी के साथ मेल खाता हो, लेकिन teaser में मेल नहीं खाया बॉस, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि टाइगर को पहले से पता था कि कल्कि से फिल्म का कंपैरिजन होगा और फिल्म की हाइप खत्म हो जाएगी और फिर एक ही रास्ता होगा, जय Bholenath। Hope you got my point. Five point पे बढ़ते हैं आगे। लेकिन इन सब के बावजूद कल्कि से कंपैरिजन ना करें तो ये एक बेहतर और एंटरटेनिंग फिल्म साबित हो सकती है जो 20 अक्टूबर को रिलीज हो रही है। तो आपको इन सब पॉइंट्स पे क्या कहना है, अपनी राय हमें बताइए कमेंट सेक्शन में। और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजिए लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। और मुझे यानी कि श्रुति को दीजिए इजाजत। नमस्कार।